नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं विवेक औदिच्य आप सभी बच्चा पार्टी का हार्दिक स्वागत, वंदन, चंदन और अभिनंदन करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म Teachers Express पर। Teachers Express एक सफर मंजिल की ओर, Teachers Express एक सफर आपका आपके सपनों की ओर। दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल देख रहे हैं, उम्मीद करते हैं आपने थंबनेल को देखकर ही वीडियो को क्लिक किया होगा कि CTET 6 टू 8 वाले जो बच्चे हैं, जो CTET का जूनियर का एग्जाम देने जा रहे हैं, वह पेपर में क्या पढ़ना है, कहीं आप गलती से कुछ वैसा तो नहीं पढ़ रहे हैं जो आपके काम का ही नहीं है। इस वीडियो में मैं वह बताने वाला हूं आप सभी लोगों को। देखो दोस्तों, अगर मैं बात करूं आप सभी लोगों से, आपने बीटेक कर रखा है, आपने बीकॉम कर रखा है, बीएससी या तो एग्रीकल्चर से हैं, आप पीसीएम से हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से हैं, या आप BA history geography polity civics किसी से भी हैं, तो उन सभी लोगों के लिए मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं कि आप सभी लोग क्या कुछ पढ़, पढ़ सकते हैं और कैसे पढ़ना है। दोस्तों, अगर आप मैं बात करूं SST को लेकर के, SST का पेपर, SST का पेपर 60 नंबर का आएगा। सोशल स्टडीज का पेपर आपका जूनियर में 60 नंबर का आएगा, जिसमें 30 नंबर की आपकी पेडागोजी होगी, 30 नंबर की आपकी पेडागोजी होगी और 30 नंबर की आपकी जो होगा वह आपका कंटेंट होगा। कंटेंट क्या होगा? 6, 7 और 8th की एनसीईआरटी की बुक, एनसीईआरटी की बुक, 6, 7, 8th NCERT book और 16 नंबर की आपकी, 30 नंबर की आपकी पेडागोजी आएगी। ये तो रहा सिलेबस। ये पढ़ना किसको है, जूनियर वालों में ये पेपर किसको देना होगा? अगर आपने बीए कर रखा है, बीए आपने किसी भी स्ट्रीम से कर रखा हो, हिस्ट्री से, सिविक्स से, पॉलिटी से, ज्योग्राफी से, यानी कि किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने बीए कर रखा है तो आपको SST का पेपर देना होगा। 30 नंबर की पेडागोजी, 30 नंबर का कंटेंट, 6 7 8th क्लास की एनसीईआरटी की किताबें पूछी जाएंगी, जिसमें history, geography, politics, civics, economics सब कुछ होगा। अगर आपने बीकॉम कर रखा है तो भी आपको यही SST का पेपर सॉल्व करने को मिलेगा, आपको करना होगा बीकॉम वालों को। वहीं यदि मैं बात करूं science plus math, science plus math की अगर मैं बात करूं, ये आता है आपका 60 नंबर का पेपर होगा, जिसमें से 30 नंबर की मैथ होगी, 30 नंबर की SCIENCE होगी, फिर इसमें 15 नंबर की पेडागोजी, 15 नंबर का कंटेंट, 15 नंबर की पेडागोजी, 15 नंबर का कंटेंट। यानी कि SCIENCE 30 नंबर की SCIENCE, 15 के कंटेंट, 15 की पेडागोजी, 15 का कंटेंट, 15 की पेडागोजी। ये मैंने पी लिख दिया, पेडागोजी, कंटेंट, पेडागोजी और कंटेंट।
यहां से कंटेंट पढ़ने के लिए एनसीईआरटी की आपको सिक्स, सेवंथ और एट्थ क्लास की बुक से पढ़ना होगा। वहीं यदि मैं बात करूं आप सभी लोगों से, ये कौन-कौन इसको, इसका एग्जाम देगा, इस सब्जेक्ट को कौन-कौन पढ़ेगा, तो बीटेक वालों आपके लिए ये है, बीएससी वालों अगर आपने एजी से बीएससी कर रखी है, पीसीएम से बीएससी कर रखी है या पीसीबी से बीएससी कर रखी है, तो आपको ये पेपर देना होगा सेकंड पेपर में। और वहीं अगर मैं बात करूं आपने बीए कर रखा है, आपने बीकॉम कर रखा है, तो आपको SST देना होगा। उम्मीद करते हैं आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर कंटेंट, कंटेंट पसंद आया हो, तुमको लगा हो कि तुम्हारे लिए बेनिफिशियल है, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, क्योंकि दोस्तों शाम सात से नौ डेली हमारी क्लासेस होती हैं चैनल पर, आना बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि दोस्तों आपको पास कराने का ठेका ले लिया हमने। थैंक यू क्लास, जय हिंद क्लास। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, अध्ययनरत रहिए।